लोकसबा चनाओ के बाद वोटों की गिनती शुरू होने में अभी कुछ घंटे का वक्त बचा है लेकिन बीजेपी ने अभी से जीत की जश्टन की तयारी शुरू कर दी है इन दौर में मध्धप्रदेश की मंत्री तुलसे सिलावट मिठाई की दुकार पर पहुँचे और मिठाई का ओर्डर दिया जौरान कहा कि कॉंग्रेस सबने देख रही है जौरान का बेसबरी से लगों को इंदजार है और देश के सबसे सच सहर इंदौर में इस बार तयारियां भी कुछ खास है क्योंकि इस बार वीजेपी के तरफ से दावा किया दारा है कि देश की सबसे बड़ी जीत इंदौर में होगी क्यों कॉंग्रेस चनौवी मेदान में थी नहीं और बड़ी जीत के तयारी अंदौर में सुरू हो चुकी है इंदौर के छाओनी में एक मिठाई दुखान में इस वक्त में मौच हो तो तस्वीर आपको दिखाना जाओंगा जल संसादन मंति तुलसी सलावाट आपको तस् तुलसी बार चार सो सी आप भी मिठाई को जखार आप भी मिठाई का स्वाथ चेकने आए कल इंदौरी भी चकेंगे कारकरता चाहिए इसलिए तो आए अटर देने पूरे इंदावर नहीं पूरे मद्धवजें पूरे देश में जस्त मनें वाला है क्योंकि फिस्ते तीसर संकल ललवानी जी मोधी जी के नहत्तोत में तोनने आ रहे हैं मद्ध्य प्रदेश में 29 की 29 सिट और देश में अपकी बार 400 बार फिर से मोधी सरका बीजेपी जशनी के तयारियां सुरू कर चुकी है और इस वक्त मिठाई के दुकान में मौजूद है और तमाम मिठाईयों कि दुकान विस वक्त आपको बीजेपी के कारकरता नजर आएंगे तो कल बड़े जशनी के तयारी जो सुरू ही कल बड़े जशनी तयारी देखने को मिलेगी क्योंकि बड़े जीत का दावा भी भारती जन्ता पार्टी इन दौर ते कर रही है बिड़ जनलिजिस्ट दगले साथ मिठले जुपता निज एटीन इन दौर पर सवाल खड़े के जा रहे हैं ऐसे बिल्कुल brick आपने की विपच जो है एक वार सब फिर से सवाल खड़े करने सुरू कर दिया इन दौर कि जनता भी इस वक्त में साथ मौझूद है, जो यहां पर मौझूद है, सीधा उन्हीं से पूचेंगे, कि जनता इस बारे में क्या सोचती, क्या कहती है, धिक बिजे सिंग है, कांग्रेस के वरिष नेता है, वो कह रहे हैं कि अगर 300 को पर बीजेपी के सीट आएगी, यानि इबिएम का खेल हो गया, क्या चंता क्या सोचती इसको लेका है? दूसरे, सुनाओ अधिकारियों पे, कर्मचारियों पे लांच्छन लगाना, कि बीजेपी के एजेंट हो गए, यह हो गया, वो हो गया, मैं किसी पारटी से बिलांग नहीं करता हूं, विए एक आम आदमी ह लेकिन एक सोच बता रहा हूं कि यह कांग्रेस की वरिष्ट नेता है कांग्रेस पार्टी ने भारत देश पर सबसे ज़्यादा सासान अभी तक किया है इसके बाद में इस प्रकार की बाते करते हैं तो इसका मतलब है कि इनकी सोच का दिवालियापन हो चुका है ओ realised लगातार चाहदीग बीजे सेंगों तमाम क्यों करूड्र सके बड़े नेता है जैंता को क्या लगता है कि कसिस था पोल आका रुजान के एक्जिप पोल बता रही तमाम सर्वे एजेंसिया जो बता रही है कॉंग्रेस की कहीं ने कहीं हार हो रही है और बीजेपी एक बड़ी बढ़त के साथ ये हैट्रिक लगाने जारी है बड़ा चीद होने जारी जनता को लग रहा है बेलकुल हंडेट परसंट जो पार्टी जो ब्यक्ति कोई भी हो एक्सवाज आटकी से भी पार्टिक हो अगर वह जनता के लिए काम करेगा अच्छे काम करेगा विकास क्या काम करेगा तो जरूर आएगा जनता उसको पसंद करेगी और ये पिछले 10 सालों में हुआ है आम जनता ने देखा है हमने भी देखा है जो कि पिछले 50 सालों में कभी नहीं हुआ जो पिछले 10 सालों में हुआ है मोदी जी पर जनता को कितना विश्वास है और देखना आपकी कितना विकास होगा और भारत देश कहां से कहां जाएगा चलिए कुछ लोग और उनसे पूछ लेते हैं उनके मन में क्या है इबियम को लेकर जो बार बार सवाल खड़ी किया जाता है नेताओं के दुआरा क्या लगता है कि ये सही है नई गलत है इबियम बिल्कुल सही है जनता मानती कि इबियम बिल्कुल सही है बिल्कुल मानती ह लगता है कि यहार का भाना है यही माने आप कि कुछ मुद्धा तो बचा नहीं है आप कॉंग्रेस के पास किसी भी तरह से तो अब जो भी एलिगेशन आ रहा है वो एवीम पे के उपपर लेके जा रहा है सब कुछ इन दोर के अगर बात करते हैं तो इन दोर में क्या लगा रहा है कि जीत का रिकॉर्ड बनेगा बीज़ेपी ने तो तयारियां जूरू कर दी हम जरा आप बताए कि राइपूर में किस तरह से तयारियां हैं सवाल तो खड़े हो रहे हैं सियासिक गल्यारों में क्या माहर?